हलो दोस्तो माई डिस माई तरका की तरफ से आपको नमस्कार आज हम बनाने जा रहे हैं गिया और पालक की सबजी जो कि बहुत ही स्वादिश्ट होती है इसके लिए हमने आदा केजी लोकी लिए है जिसको काट कर सोड़े पीशों में कर लिया और पाव हमने पालक लिया है ज और तो टिमाटर खुड़ा और थोड़ा धनिया लिया है और जो स उमकरी है इसके लिए हम मिदी पावडर और एक चमच मिर्च पावडर एक चमच दंगे प्रूट और स्वाद नुशार नमक लेंगी और एक बड़ा चमच तेल डालेगी और देखिए तोड़ा जेरा लिया है और एक इंस अधर का टोड़ा इसको कर लिया है और ये कि पांफ्शे लूंग और छोटा दालचीनी का टोड़ा और दो लूंग झिनक पीछ लिया है और हुआ हम थोड़ा कडी पता लिया है इन कि इंधे ये सोन है और अब कड़ा एं में त Tucet कि देखे तेल गर्म होने तक शोटेंगे एक बार दिमी प्लेम रिखेंगे ये इसका ये देखे तेल गर्म हो चुगा है जिरा डालीगे इसके बाद तलिक पशा गलीगे लॉंग ताज चीनी काली मिर्ट गलीगे इसके बाद पिसा हुआ लसून अधरत और पल्टे की साइटा की इसके बाद लिख टालेंगे इसके बाद प्याज टालेंगे इसके बाद प्याज टालेंगे इसके बाद प्याज को ज्यादा नहीं बुनेगे इसके बाद घिया डालेंगे इसके बाद घिया डालेंगे इसके बाद घिया को अच्छी से मिलाएंगे इसके बाद में हम हर्दी डालेंगे द्थे घी लिए गिया को अच्छी से हर्दी दे पकाएंगे इसके बाद दाल मिस्ट डालेंगे एक तमच एक तमच द्धन्य पाऊडर और स्वार बन्षाल नम्च डालेंगे इसके बाद पालग डानेंगे यह देखिए जब यह अच्छी से मिक्स हो जाए इसके बाद में टमाटर डालना चाहिए टमाटर को अच्छे से मिलाने के बाद में अब हम दो तिन मीट के लिए बड़केंगे यह देखिए एक बार पलेट टाता देख से ही और पल्टे को चलात रहेंगे परकार से देखिए बहुत ही अच्छी फस्वार यह है अभी तैयार नहीं हुए एक मिट के लिए दोबरह ड़केंगे पलेट अटाएंगे देखिए यह देखिए घ्या और पालक की सब्सक्राइब करते या रोच की है और अब इसको सरीम पलेट में निकालते ही यह दोस्तों बहुत ही गुणकारी और लाबदारी होती है इसको कमजोर और बीमार व्यक्तियों को अवस्य खाना चाहिए यह दे देखिए बहुत ही अच्छी सब्सक्राइब कर त्यार हुए है और अच्छी खुश्पों आ रही है अच्छा दोस्तों गिया और पालक की सब्जी आपको पसंद आई हो तो जरूर अपने दोस्तों को शेयर करें कॉमेंट करें सब्सक्राइब करें बेल बटन दबाराने भूलें ताकि अगले एपिसोड तक आप नोटिप्रिकसिन मिलता रहें अच्छा दोस्तों झाल